स्क्राइब करें दर स्पीड स्टडी चैनल को और घंटी वाले बैल आइकन को जरूर दबाएं हेलो दोस्तों आपका अपने परिवार्दा स्पीड स्टडी पर स्वागत अभिनंदन है और हम लोग जो है उसी क्रम में आथ आगे चर्चा करेंगे कल हमने देखा दोस्तों आप लोगों ने बहुत प्यार और इसने दिया और मैंने कहा कि आपका प्रेम और इसने ही है जो हमें पढ़ाने के लिए मजबूर करता है और याद रखिएगा हम सुरुआत उसी दो लाइन से करेंगे दोस्तों सुरुवात हम उसी दो लाइन से करेंगे मंजिल ने होसलों से कहा कि तेरे बस की बात नहीं मंजिल ने होसलों से कहा कि ये तेरे बस की बात नहीं होसलों ने मंजिल से कहा चल जुठी तेरी इतनी अवकात नहीं मंजिल ने होसलों से कहा तेरी इनी अवकात नहीं तो होसलों ने मंजिल से क्या कहा चल जुठी तेरी इतनी अवकात नहीं मतलब दोस्तो होसला बड़ा होना चाहिए होसला बड़ा होना चाहिए अगर होसला बड़ा है तो मंजिल चाहे कितनी भी दूर हो हम जरूर पहुच जाएंगे तो याद रखिये कि दोस्तो एक एक दिन आपको ये लगएगा कि चलो आज नहीं कल पढ़ लेंगे कल नहीं परसो पढ़ लेंगे या फिर एक्जाम आएगा तब पढ़ लेंगे बिलकुल भी ऐसे बहकावे में मत आईए क्योंकि ये मन मन दोस्तो भटकाएगा जरूर लेकिन नहीं मन तो सरार्ती होता है दोस्तो मन की कभी मत सुनिएगा आप लग जाएए दोस्तो पढ़िए आप जवर जस्ती पढ़िए दोस्तो आपका मन करें कि ये नहीं कल पढ़ेंगे कल से पढ़ेंगे तब भी दोस्तो आप आप से पढ़िए क्योंकि कल कभी नहीं आता याद रखिएगा कल कभी नहीं आता तो चलिए हम लोग स्टार्ट करेंगे दोस्तों हम लोग स्टार्ट करेंगे जैसा कि हमने एक बार कहा भी था और आपके थमनेल में भी लिखा हुआ है क्या लिखा है दोस्तो तो हालात कितनी भी बुरी हो आंधी हो तूफान हो लेकिन मंजिल तक जरूर पहुचना है दोस्तो जैसा कि मैं देखता हूँ काफी बच्चे कहते हैं एक सर जो है हमारी यहां नेट नहीं चल रहा है या फिर ऐसा है हो सकता है प्रॉब्लम हो लेकिन याद रखिएग ठ्रशन एक बार जय ही लिखे दोस्तो हरो गूड मांउनिंग इसान गूड मार्निंग नरेस गूड मार्निंग विष्णू आ बाप रे बाप यह कौन सा नाम है झी आस्राज सक्ती chicken 30डिनिलेस नरेश, संदीप और थारे बहुत से बच्चे हैं ठीक है दोस्तों तो आप लोग आ गए है तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं दोस्तों हमने कहा दोस्तों कि हम लोग पढ़ते क्या हैं हम लोग सबसे पहले दोस्तों रूल पढ़ते हैं रूल के बाद हमने कल दोस्तों केवल Antony और Sanonym देखा था आज हम लोग पहले Rule देखेंगे दोस्तों Rule देखने के बाद फिर हम लोग देखेंगे One Word Substitution और हम लोग देखेंगे दोस्तों Antony और Sanonym देखेंगे ठीक तो आज हम लोगों का जो Topic है दोस्तों एक दो तीन चार अर्था चार टापिक हम लोगों को पढ़ना है और ये डेली पढ़ना है दोस्तों ये कब पढ़ना है दोस्तों ये हमको डेली पढ़ना है और WHS की जाइब दोस्तों idioms and phrases कर दिया जाएगा बाकिसारी चीज़ये ही तो मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोग मैराथन प्लासेश चली हैं उसको जरूर देख लिए होंगे मैने कहा दूस्तों कि मैराथन आप लोग जरूर देख लीजेगा वह आपके लिए बहुत बहुत जरूरी है तो चलिए दोस्तों हम लोग सुरू करते हैं आज का टापिक अपना और आज हम लोग सबसे पहले इंग्लिस ग्रामर पढ़ते हैं और इंग्लिस ग्रामर में दोस्तों सबसे पहले हम इंग्लिस ग्रामर पढ़ेंगे और इंग्लिस ग्रामर में सबसे पहले रूल देखेंगे दोस्तों कल हम लोगों ने कुछ रूल देखा था कल हम लोगों ने दोस्तों चार रूल देखा थ दो नाउन है और दोनों नाउन दोस्तों आयंड से जुड़ा हुआ है दो नाउन अगर आयंड से जुड़े होंगे तो इसके साथ हमेशा दोस्तों प्लियूरल हेल्पिंग वर्ब लगेगी वहीं दोस्तों अगर दो नाउन आयंड से जुड़े हूँ दो नाउन हो दोस्तों और दोनों नाउन and से जुड़े हूँ लेकिन ये जो नाउन जुड़े हैं दोस्तों ये नाउन एक ही व्यक्ति एक ही व्यक्ति एक ही वस्तु या फिर दोस्तों एक ही विचार को अगर दिखाएंगे अगर ये एक ही व्यक्ति एक ही वस्तु एक ही विचार को दिखाएंगे तो याद रखिएगा इसके साथ दोस्तों singular helping verb लगती है हमने यह बताया था पहला rule यह बताया था दोस्तों उसी नहीं हम नेती सरा rule बताया था और तीसरे में ही पहले दोस्तो आर्ट कर लगा हो तो उसका मतलब होता है कि यह दोनों नावन एक ही हैं तो ऐسी यह वहस्था में दोस्तों लैर हयल्पिंग वर्ब का प्रियो aussi करते हैं तीसरे है मारा इसी तीसरे यहमें हमने और बताए था कि और दो नावन अगर दो उनों जो है अलग-अलग व्यक्ति को प्रदर्सित करते हैं और अलग-अलग व्यक्ति को प्रदर्सित करेंगे दोस्तों तो इसके साथ one of them मिल जाए one of one of them मिल जाए दोस्तो तो उसके साथ हम क्या करते है one of them एक मेर्ट रूख जाएगे दोस्तो one of them नहीं है साइद वहाँ पर एक मेर्ट बरताता हूं more than one है दोस्तो वही मैं कह रहा हूं one of them तो दूसरा रूल है more than one अगर मिल जाए दोस्तो अगर आपको more than one मिल जाए और more than one दोस्तो अगर इकठा रहेगा तो इसके साथ जो प्रियोग किया जाता है दोस्तो singular helping verb प्रियोग किया जाती है वहीं अगर दोस्तो अगर more than में क्या होगा अगर दोस्तो more और plus plural noun रहेगा और प्लस दैन वन रहेगा दोस्तों तो इसके साथ इसके साथ दोस्तों प्लूरल हेल्पिंग वर्व का प्रियोग करते हैं तो कल हमने दोस्तों ये चार रूल पढ़ा था एक बार हमने पूरा रिवाइज करवा दिया आपका एक बार हमने पूरा रिवाइज करवा हमने कहा कि आप हमारे साथ पढ़िए पढ़ने के बाद एक बार अपने आप से पढ़िए एक गम निश्चित ही सारी चीजे कंठस्ट हो जाएगी कभी भूले की नहीं दोस्तों और याद रखिएगा इंग्लिस इंग्लिस दोस्तों आप की महभूबा की तरह है इसको आप ज दूर चले जाएंगे बहुत दूर चले जाएंगे और अगर आपका ख्वाब वर्दी है दोस्तों अगर आपका ख्वाब वर्दी है और वो कोई भी वर्दी हो तो आपको इंग्लिस आना जरूरी है दोस्तों क्योंकि बिना इंग्लिस के वर्दी नहीं आती दोस्तों तो हमने कहा दोस्तों जो और प्रभलीटरश से लीजिए आप अपनी नोट्स लेक कॉपी लेकर वाए ठीज होगी आपके दिमाग में लिखता है तो चलिए दोस्तों एक बार मोबाईल होरिजेंटम रख लिजिए कमेंट करने की ज़रूरत नहीं है आप हमारे साथ पढ़ते रहें दोस्तों इसान नरेश विष्णू शिवराज सक्ति आसिस सभी लोग हैं दोस्तों मैंने कहा कि नाम के पीछे मत पढ़िए नाम तो जरूर दोस्तों तो चलिए सुनते हैं आगे देखते हैं रूल देखिए कि दोस्तों एड्जेक्टिव इसमें दोस्तों अगर आपका कोई एड्जेक्टिव रहे क्या रहे दोस्तों अगर कोई दोस्तों एड्जेक्टिव रहे और एड्जेक्टिव के पहले दोस्तों आल्टिकल लगा दिया जारे हमने कहा था दोस्तो आप नहीं देखे हैं तो उसको जो देख लिजएगा आपके उस पर तो है आपके वर्ट सब्सक्राइब पर भी टेलीग्राम पर भी मैं आर्टिकल का वीडियो का वो दे दूँगा लिंक दे दूँगा आप देख लीजेगा अभी क्लास खतम होने के बाद तो आपके पास दिन भर पूरा टाइम रहता है दोस्तों साम को फिर क्लास चलती है साथ बजे तो उतने बीच में दोस्तों कि Gs आप लूसेंट से पढ़िये सबसे अच्छी बुक लूसेंट है। लूसेंट से आप पढ़िए ठिक उसके बाद दोस्तों जो इंपॉर्टेंट रहे गा वो मैं आपको करवा दूँगा तो आप परिशान मत होईएगा लूसेंट से पढ़ते रहे उसके बाद जो इं पूर पहले आप समझ लीजिए उसके बाद मैं रून लिखवाता हूं अभी आप लिखिए गर नहीं मैंने कहते पहले समझ यह पूर का मतलब होता है घरीब अगर हम इसे के पहले दा लगा दें दोस्तो तो दा आपका है आर्टिकल लेकिन दोस्तों अगर कहीं दा पूर इसका मतलब वो गरीब लोग बहवचन हो गया उसी तरह दोस्तों अगर कहीं रीच लिखा है तो रीच का मतलब होता है दोस्तों अमीर वहीं अगर दोस्तों दा लगा दिया गया इसके पहले अर्थात आर्टिकल लगा दिया गया तो यह हो गया दा रीच मतलब दोस्तों अमी 네 हे लो तो याद रखrh stain कर तो बिलकूल भी प्रेशान होने की जुरूँत नहीं है उसी तरह अगर मद बात करए तो डीफ की बात करें अगर डीफ की influence की बात क्रें तो डीफ मतलब होता है दोस्तों बहरा लेकिन एक दाला लगा दे दुस्तों तो गरीफ का मतलब होता है बहर गरीब गरीब क्या है विसेश्ता है राम गरीब है तो गरीब क्या हो गया विसेश्ता हो गई राम अमीर है अमीर क्या है विसेश्ता हो गई राम अंधा है अंधा क्या हो गया विसेश्ता हो गई राम लंगड़ा है लंगड़ा क्या हो गया विसेश्ता हो गई जब भी किसी व्यक्ति के बारे में कुछ बताया जाए दोस्तों कि वह व्यक्ति ऐसा है अगर मुझ से पूछे कि कैसा है कैसा है तो कैसा का जवाब मिलेगा वो जान लीजी कि आपको एड्जेक्टिव मिलेगा जैसे राम लंबा है तो राम कैसा है तो लंबा है दोस्तों अर्थात लंबा तो इसका मतलब लंबा किया हो गया दोस्तों एड्जेक्टिव है तो वही चीज़ है दोस्तों अगर आपको अड्रीक्तिव के पहले आर्टिकल मिल जाएगा तो याद रखिएगा वह प्लूरल नावन की तरह कारी करता है तो रूल में लिख लीजिए दोस्तों रूल में लि जाता है तो वह प्लिवरल नाउन की तरह कारे करता है तो वह प्लिवरल नाउन की तरह कारे करता है तो वह प्लिवरल नाउन की तरह कारे करता है दोस्तों जैसे दा पूर मतलब घरीब लोग दा डीफ बहरे लोग दा रिच अमीर लोग दा ब्लाइंड अंधे लोग इसको लि लोग ठीक तो यह था आपका रूल दोस्तो हमने क्या बताया इसको आप लिख लीजिए दोस्तो उसके बाद फिर मैं इसका एक्जामपल देता हूं हमने बताया दोस्तो क्या बताया कि आगर आपका एग्जेक्टिप के पहले कोई आर्टिकल लग जाए तो वो आपका आईए हम Example देखते हैं The poor Is Honest आप सोचेंगे दोस्तों मैंने लिखा The poor is honest गरीब इमानदार होते हैं सच की बात है गरीब सच में इमानदार होते हैं एक गरीब कभी किसी का एक रूपय लेता नहीं The poor is honest गरीब इमानदार होते हैं तो हमने कहा कि अगर किसी भी adjective के पहले अगर article लग जाए तो जान लीजी का वो आपका plural की तरह कारी करता है plural noun की तरह कारी करता है तो देख रहा हूं दोस्तो पूर आपका adjective है और उसके पहले दा लग गया अर्था the poor का मतलब गरीब लोग दोस्तो तो इसलिए यहाँ पर easy नहीं होगा दोस्तो यहाँ पर easy नहीं होगा यहाँ पर क्या हो जाएगा the poor are honest यनि कि गरीब लोग क्या होते हैं दोस्तो इमानदार होते हैं वह अगर बात करें दोस्तो अगली बात करें तो the rich are not happy the rich are लुग जाएगे दोस्तों the rich are always not happy मतलब क्या हो दोस्तो दर्रीच मतलब अमीर are always सदयो not माने नहीं रहते हैं happy माने प्रसंद जो अमीर लोग होते हैं दोस्तों वो कभी प्रसंद नहीं रहते तो हमने क्या बता है दोस्तों rich लिखा है कुछ बची सोचेंगे दोस्तों the rich मतलब अमीर आप चुकी दा लगा है इसका मतलब कि वो एक वचन है अर्थात यहां पर आग नहीं हो गए यहां पर है तो इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों the rich are always not happy हमीर व्यक्ति कभी प्रसंद नहीं रहते दोस्तों क्योंकि उनको पैसे की पड़ी रहती दोस्तों उनको पैसे की पड़ी रहती है और याद रखिएगा क्योंकि अगर आप पैसे की कीमत करेंगे दोस्तों तो पैसा आप की कीमत करेगा याद रखिएगा तो समझ में आएक नहीं दोस्तों समझ में आएक नहीं तो एक बार बताईए दोस्तों सब लोग कमेंट करिए कि समझ में आएक नहीं इसान कि संदीप किसन शक्ति सिवराज चले ठीक है समझ में आ गयात कोई बात नहीं एक और देख लेते हैं अच्छा एक और देख लेते हैं हमने एक और दिया था उसमें अंधा वेक्ति दिया था ब्लाइंड दिया था तो देख लिजे पिल्पलिस द जर्बर्त द लाइंड मतलब आंधे इजमाने हैं हैं असहाए तो इसमें बताईए कि टैए और है दोस्तों इसमें बताईए किild甲 defense इसमें इसमें बताईए दोस्तों क्या अन्चाईर आंधें आशाए हैं जोस्तों तो याद रखियेगा हमने झाँ दो दोस्तों जब भी adjective के पहले article लग जाए तो इसका मतलब कि यहां पर इज नहीं होगा दोस्तों क्या हो जाएगा दब्लाइंड और appear well place मतलब अंध्य व्यक्ति असहाइ होते हैं दोस्तों अंध्य व्यक्ति असहार होते हैं तो यह नुHI अक्त नहीं दोस्तों मजण नहीं कि जब मज़ा आ जाए जब समझ में आ जाए दोस्तों तो जह भी अंद आप लग दीर कीजिए बस little फोन होरीजंटल रखकर पढ़िए आरांसे फोन होरीजंटल रखकर पढ़िए कहीं कोई डाउट हो तो आप बताईएगा दोस्तों कमेंट करिएगा आपका कमेंट में देखूंगा और उसका जवाब चरूर दोंगा कल के वीडियो में किसी ने कोई प्रस्द नहीं पूछा जाता दोस्तों अगर आपका कोई डाउट रहता है तो आप चाहे टेले क्रीम पे पूछे दोस्तों चहें वाठ जेप पूचे तो आपको जवाब दिया जाएगा चुलिए दुख्षों अगले रूश्यारूल पर चालते हैं और अगला रूश्यारूल किया है होता क्या है जैसे कभी कभी दो वाक को मिलाकर एक साथ लिख दिया जाता है तो दो वाक को मिलाकर जबी एक साथ लिख दिया जाता है दोस्तों तो उसमें helping verb एक ही प्रयोग की जाती है helping verb दो रहती है दोस्तों लेकिन verb एक ही प्रयोग की जाती है जैसे जैसे सुनिए जो दोस्तों he has never यहां लिखता हूं दोस्तों he has never अब सुनिए दोस्तों he has never I and will never called him he has never and will never called him अब सुनिए दोस्तों he has never मतलब उसने कभी नहीं and will never और कभी नहीं काल्ड ही मतलब बुलाया मतलब उसने उसे कभी नहीं बुलाया और ना कभी बुलाएगा उसने उसे कभी नहीं बुलाया और ना कभी बुलाएगा तो दोस्तों इसमें दोस्तों इसमें एरर कहां पर है इसमें एरर कहां पर है दोस्तों एक बार कमेंट करिए दोस्तों एक बार कमेंट करिए अभी तक दोस्तों किसी का कमेट नहीं आया एक बार कमेट करिए बताइए किसमें एरर क्या है चलिए चब मैं ही बता देता हूं दोस्तों पहले रूल लिख देता हूं तब समझ में आ जाएगा आप खुद बता लेंगे दोस्तों सुनिएगा जब कभी एक ही वाक में एक ही वाक में वर्ब की इंगलिस में लिख देता हूं दोस्तों वर्ब की अलग अलग फार्म की जरूरत हो तो वहां अलग अलग लिख लेते हैं यही रूल है दोस्तों जब भी किसी वाक में वर्ब की अलग अलग फार्म की जरूरत पड़े दोस्तों फिर नेवर विल लिखा है अगर हम बात करें दों इस काल्ड की तो हम देख रहें दोस्तों यहाँ पर बील है यहाँ पर काल्ड है अठ Archives हमने पढ़ा है हमने पढ़ा है आप सबने पढ़ा है दोस्तों कि कुछ क्रिया होती है उस के साथ अम iş सब कीफ फार्म कर्यों भोवता है जैसे वील फैल ऊटसु आन गुड इसके सब के साथ दोस्तो हमीसा हमेशा डोस्तो हर जगा वर्ब की फ़र्ष्ट-फिर्म का प्र्योग होता है तो याद रखी दोस्तों यहां पर वर्व की सेकंड फार्म है अर्था दोस्तों एर्र कहां पर है अर्था दोस्तों एर्र कहां पर है यहां पर है इसका जब सही करेंगे दोस्तों थी हो जाएगा he has he has never called and will never call him he has never called वह कभी नहीं बुलाएगा वह कभी नहीं बुलाया and will never called और कभी नहीं बुलाएगा मतलब वह उसे कभी नहीं बुलाया और कभी नहीं बुलाएगा दोस्तों ये हो जाएगा इसका प्रू मतलब ये हो जाएगा सही ये हो जाएगा गलत तो रूल में हमने क्या दखा दोस्तों कि जब भी दो helping verb लगी रहे दोस्तों देखिए एक helping verb यहाँ है एक helping verb यहाँ है जब भी helping verb लिख देते हैं दोस्तों जैसे अगर हम एक मार्ट के और बात करें तो I will not and have not gone there I will not and have not gone there सुनिया दोस्तों I will not मैं कभी नहीं and have not gone दियर वहां जाओंगा मैं कभी नहीं अर्थात मैं वहां कभी नहीं गया और वहां कभी नहीं जाओंगा मैं वहां कभी नहीं गया और वहां कभी नहीं जाओंगा तो दोस्तों इसका बताईए आप लोग क्या होगा इसका बताईए आप लोग क्या होगा यहां पर कम दिख र ही हो तो याद रखिएगा दोनों हेल्पिंग वर्ब के अनुसार वर्ब का प्रियोग कर लेते हैं तो यहां पर देख रहे हैं दोस्तों विल और विल के साथ दोस्तों वर्ब की फर्स्ट फार्म का प्रियोग होगा और है के साथ वर्ब की थार फार्म का प्रियोग होगा तो to go and do have not gone dear यह हो जाएगा इसका सही दोस्तों यह हो जाएगा सभी बताइए समझ मैं आएक नहीं दो तो रूल नमबर दो आज का समझ में आएक नहीं दोस्तों किसी को कोई डाउट है किसी को कोई डाउट हो दोस्तों तो आफ लाइन कमेट करिएगा मैं जवाब जरूर दूँगा दोस्तों आफ लाइन कमेट करिएगा मैं जवाब जरूर दूँगा एक बार आप लोग दोस्त ह Bruno कुछ ऐसी बर होती है दोस्तों कुछ कि अ Cup कई प्रियोग नहीं कि जाती है फिर ले में planning यह दोस्तों रोन नखर साथ को आएसे होती है ऐसी होती हैं जिन्हें कांटीनुवस में जिन्हें यहां पर कांटीनुवस लिखाओं जिन्हें कांटीनुवस में प्रियोग नहीं करते हैं दोस्तों तो याद रखिएगा वो वर्बस कौन-कौन सी हैं मैं दौस्तो उसका लगवा दे रहा हूं विबेग जी उसको लगा दिया गया है आपकी स्क्रीन पर ऑप इसको पर नोट कर लीजिए फिर मैं इसको समझाताओं दोस्तों क्या है देखिएगा जैसे दोस्तों देखिए आपकी स्क्रीन पर लगा है पहले लगा है वर्ब स्विंग पोजीशन जो की पोजीशन दिखाता हो जैसे ओन बिलांग कंप्राइज पोजेसेज कंटेंड कंसिस्ट वर्ब दोस्तों लिखा है वर्ब तो वर्ब कुछ होए जैसे here, prefer, taste, see, smell, please, notice, recognized अगला है दोस्तों like, believe, dislike, love, hate, agree, trust, imagine, want, wish, desire, adore तीनों चीज़ है दोस्तों आप इसका screenshot ले लीजिए बाद में लिखिएगा तब तक मैं समझाता हूँ दोस्तों एक बार आप screenshot इसका ले लीजिए आप screenshot ले लीजिए दोस्तों जो दिया गया है इसका screenshot ले लीजिए अब मैं important बताता हूँ इसमें ज्यादा जो पूछा जाता है उसको आप screenshot ले लिए होंगे दोस्तों screenshot ले लीजिए चलिए दोस्तों देखते हैं सुनिएगा जो important है important है दोस्तों here important है feel important है love important है own ठीक यह सभी important है जो आपके उसमें पूछा जाता है दोस्तों वहीं आगे देखी दोस्तों important है agree important है दोस्तों imagine और देखी दोस्तों और देख लेता हूं क्या important है important है prefer तो यह सभी दोस्तों important है इसके साथ कभी भी आई एंजी का प्रियोग नहीं होगा अर्थात कभी ओनिंग का प्रियोग नहीं होगा कभी hearing का प्रियोग नहीं होगा कभी feeling का प्रियोग नहीं होगा कभी loving का प्रियोग नहीं होगा कभी imagining का प्रियोग नहीं होगा कभी agreeing का प्रियोग नहीं होगा अर्थात इसमें कभी भी दोस्तों ing का प्रियोग नहीं किया जाता है इसमें दोस्तों कभी भी ING का प्रयोग नहीं किया जाएगा जैसे रभी इज रभी इज ओनिंग एक कार रभी मतलब रभी इज माने है ओनिंग मतलब की ओनर है मालिक है एक कार मतलब एक कार का और आप लोग इसको देखेंगे दोस्तों कहेंगे सही है क्योंकि रभी अपने कार का क्या है मालिक है तो दोस्तों सही नहीं है याद रखिएगा याद रखिएगा ये सही नहीं है दोस्तों क्यों क्यों नहीं सही क्योंकि हमने बताया दोस्तों कि owning own हो गया here हो गया feel हो गया love भो गया, image, n हो गया, prefer हो गया, agree हो गया. ये सभी कभी continuous में परयोग नहीं किये जाएंगे. अर्थात, ये इंडिफिनेट में या तो रहेंगे दोस्तो, या तो आपकी perfect में रहेंगे. या तो indefinite में रहेंगे, या तो perfect में रहेंगे. ना तो आपका continuous में रहेगा ना तो perfect continuous में रहेगा तो याद रखिए गार्थात यहां पर दोस्तो इज ओनिंग नहीं होगा यहां पर होगा owns इसका मतलब हुआ रभी मतलब रभी owns मतलब मालिक है एकार मतलब एकार का रथात यह अब सही हो गया दोस्तों रभी ओन्स एकार रभी एक कार का मालिक है वहीं अगर मैं बात करूँ दोस्तो तो I am seeing a man I am seeing a man standing dear ती अची आई आरी है I am seeing a man मैं एक आदमी को देख रहा हूँ standing bear वहाँ खड़े हुए मैं एक आदमी को वहाँ खड़े हुए देख रहा हूँ दोस्तो अब आप बताईए अब आप बताईए दोस्तो इसमें क्या एरर है आप बताईए किसमें क्या गलत है दोस्तो आप बताईए दोस्तो कमेंट करिए संदीप महेश नितीश इसान सभी लोग कमेंट करिए दोस्तों देखता हूं सेखर कमेंट करिए शिवराज आप कमेंट करिए आसीस कमेंट करिए आप सब कहां चले गए आप सब भाई कमेंट कर ये दोस्तों अर्थात हमने क्या कहा कि सींग का प्रियोग कभी नहीं करते हैं यहां पर क्या होगा दोस्तों आई और सींग ना होकर कि दोस्तों क्या हो जाएगा आई चुकि फर्स्ट परसन है दोस्तों तो यह हो जाएगा इसका सही दोस्तों बताईए किसी को कहीं दिक्कत है दोस्तों किसी को कहीं भी दिक्कत हो दोस्तों बताईए किसी को कहीं भी दिक्कत हो बताईए चलिए चाहे एक वर्ड और देख लेते हैं कि एक और देख लेते हैं कि आई एम कि बिलॉंगिंग अमीठी कि आई एम बिलॉंगिंग अमेठी आई एम बिलॉंगिंग मतलब मैं संबंधित हूं अमेठी मतलब अमेठी मैं अमेठी से संबंधित हूं तो दोस्तों इसमें आप लोग बताए एक एरर क्या है चुकि मेरा घ गाव मीठी में तो इसलिए दोस्तों मैंने लिखा है और भी चलिए ठीक है अब आ गया तेग मैं आपको बता दीता हूं अब जो है दोस्तों पहले AK-47 हुआ करती थी, अब AK-47 का अस्थान ले रही है दोस्तों, AK-203 जी हां दोस्तों, अब AK-47 का अस्थान AK-203 ले रही है और AK-203 जो है, ये दोस्तों एक मिनट में ना, AK-203 जो है दोस्तों, ये एक मिनट में दोस्तों, छे सो बुलट दागती है, 600 गोली दाःती है एक टू जीरो ठीरी दोस्तों एक मिनट में 600 गोली दागती है और यह कहां पन रही है दोस्तों यह अमेथ्य के साथ यसाथ चलते हैं क्या देखरें दिखा है और किया दूस्तों यहां पर हमें लिख लिए इसमें बिलॉंग भी लिख लीजिये जो आपको मैने भी को दिखाया था स्लाइड दिखाई थी तो उसको Tech आपर वह से लिख लिए सके जो इंपॉर्टेंट था मैंने सारह लिथी है वहां पर तो omg नहीं हो अमेठी किसी को कोई दिक्कत हो दोस्त बताइए समझ में आया कि नहीं अर्थात ये सब वर्व है दोस्तो जिसके साथ कभी भी continuous का प्रियोग नहीं करेंगे continuous में ये सारी वर्व दोस्तों कभी भी प्रियोग में नहीं ली जाएगी समझ में आएक नहीं दोस्तों बताइए चलिए आगे देखते हैं आगे देखते हैं रूल नंबर आठ क्या है सुनिएगा रूल नमबर आठ दोस्तों बेरी बेरी इंपॉर्टेंट है बेरी बेरी इंपॉर्टेंट है इसमें स्टार लगा लिजे दोस्तों जितना भी स्टार लगा लें वो कम ही है जितना भी स्टार लगा लें दोस्तों वो कम ही है सुनिएगा देखिएगा नाइढर दाट दाट नॉर एधर डाट डाट आर नाइढ दाट डाट नर इधर डाट डाट आर या फिर दोस्तो नाट ओनली डाट डाट बत आल्सो not only dot dot but also या फिर दोस्तो none but या फिर दोस्तो none but अगर ये सब मिल जाए दोस्तों dot dot कर दीजेगे इसमें none but के बीच में गए फैं दोस्तों none but अगर दोस्तों ये सब मिल जाएगा तो याद रखिएगा इसके साथ हमेशा नजदीक वाले नजदीक वाले noun के अनुसार helping verb लगती है के साथ के साथ हमेशा हमेशा नजदीक वाले नजदीक वाले noun के साथ नजदीक वाले noun के साथ helping verb का प्रियोग करते हैं helping verb का प्रियोग करते हैं मतलब दोस्तों नाईदर डाट डाट नार हो लुख तर रो नाट arde डाट बट आल सो हो नन बट हो इसके सब के साथ दोस्तों हमेशा नज़्दीक वाले नाउन के मतलब कि नज़्दीक वाले नाउन के अनुसार हिल्पिंग वर्ब का प्रियोब करती हैं जैसे दोस्तों जैसे दोस्तों सुनिएगा नाइधर यू नाइधर यू नार आई आर गोईंग कहा जाना है दोस्तों बताईए प्रियागराज चलिए दोस्तों नाइधर यू ना तो तुम नार आई ना तो मै ना तो तुम ना मै आर गोईंग प्रियागराज प्रियागराज जा रहे हैं अर्थात ना तो तुम और ना मैं प्रियागराज जा रहा हूं दोस्तों तो मैंने कहा कि दोस्तों जब भी neither dot dot nor मिल जाए, either dot dot are मिल जाए, not only but also मिल जाए, none but मिल जाए इसके सब के साथ दोस्तों नजदीक वाली, जो नजदीक में रहेगी दोस्तों उसी के अनुसार helping verb लगती है और नजदीक का मतलब दोस्तों देखिए, आर यहाँ पर है, helping verb यहाँ पर है और helping verb के नजदीक में क्या है दोस्तों, I है कि U है, आप बताईए helping verb کے नजदीग में दोस्तों क्या है I है कि U है I नजदीग है न तो यहाँ पर helping verb लगेगी दोस्तों I के अनुसार लगेगी अर्थात दोस्तों यहाँ पर r न होकर कि दोस्तों I am हो जाएगा मतलब neither you nor I am going to Pryag Raj I am going to Pryag Raj तो यह है दोस्तों बताये कहीं दिक्कत होतों जैसे एक सेंटेंस और ले लेता हूं एक सेंटेंस और ले ले लेता हूं दोस्तों आईदर मोहन और अईज फ्रेंट्स इज प्लें एक क्रिकेत मैज मतलब आईदर मोहन या तो मोहन और जहीं और इस फ्रेंड या उसका मित्र एच प्लेइंगे क्रिकेट मैच क्रिकेट मैच खेल रहे हैं तो दोस्तों हमने क्या कहा अब जैसे यहां पर सोचैनल मुहना है मुहन के साथ लगा पर यही है लेकिन दोस्तों यहां पर यह वाला दोस्तों यहां पर इज नहों करके क्या हो जाएगा यहां पर इज नहों करके आर हो जाएगा यहां पर इज नहों करके आर हो जाएगा बताइए किसी को कोई दिक्कत हो दोस्तों किसी को कहीं भी समस्य हो दोस्तों कमेंट करिए किसी को कहीं भी समस्य हो दोस्तों कमेंट किसी कहीं दिक्कत है इसमें है अगे चलें बताए ऑconnect करिए कहीं कोई समझस्य के स्मझ में कुझ सब्सक्राइंगा की आफ प्रेक्टिस करवाओंगा दोस्तों तेकदम हवा हो जाएगा सब प्रेक्टिस जब चलेगा तेकदम हवा हो जाएगा परिशान मत हुएगा चलिए दोस्तों आगे चलते हैं और रूल नंबर नौ पर चलते हैं दोस्तों देखते हैं रूल नंबर नौ क्या है आज का आखरी रून नम्मर नो में देखिए दोस्तों जैसे इसी का उल्टा जो अभी आपने देखा इसमें हमने देखा कि जो नजदीक रहेगा उसके अनुसार हेल्पिंग वर्ब लगती है क्या क्या था आइडर डाट डाट और नाइडर डाट डाट इसके सब के साथ जो नजदीक में रहेगा हेल्पिंग वर्ब के नजदीक जो रहेगा उसके अनुसार हेल्पिंग वर्ब लगती है इसी का उल्टा देखिए दोस्तों इसी का उल्टा आइज विल आइज आइज विल आइज या दोस्तो बित या फिर दोस्तो टूगेदर बित या फिर दोस्तो आएंड नाट देखिए आपकी स्क्रीन पर लगा है क्या लिखा है देखिएगा आपकी स्क्रीन पर लगा है दोस्तो क्या लिखा है देखिएगा अगर एक सब्जेक्ट दूसरे सब्जेक्ट के साथ इंक्लूडिंग इक्स्क्लूडिंग कंट्रोल्ड बाई या गवर्न डबाई लिगा है दोस्तों तो इसमें क्या होगा जो आगे रहेगा आपका सब्जेक्ट जो आगे सब्जेक्ट रहेगा उसके अनुसार लगेगी हमने कहा दोस्तों केवला पांच वही याद करिए कर लेते हैं एक एक जांपल देख लेते हैं इसको आप लोग नोट कर लीजेगा दोस्तों इसको आप लोग नोट कर लीजेगा तो चलिए सुन देखिए दोस्तों सुनिएगा दोस्तों कि दब्वाए बिथ हीज फ्रेंड्स दब्वाए बिथ हीज फ्रेंड्स हैब मतलब लड़का अपने मित्रों के साथ आया है दोस्तों तो हमने कहा कि इसमें बहुत सारे बच्चे सोचेंगे दोस्तों नजदीक वाले कंसार लगेगा अर्थात यहां फ्रेंड्स है तो यह हो जाएगा मैंने कहा दोस्तों कि वाल आपको पांच देखना है उस पांच में अगर नहीं रहेगा तो जान लीजेगा कि वो भूल नहीं लगेगा अर्थात दोस्तों यहां पर क्या होगा जो पहले लिखा रहेगा दोस्तों जो पहले लिखा रहेगा यहां पर देख रहे हैं दोस्तों है चाहे बित हो चाहे एलांग बित हो चाहे आईज विल आईज हो चाहे टूगेदर बित हो दोस्तों इसके सब के साथ हमेशा दोस्तों जो इस्टार्टिंग में जो आगे रहेगा उसके अनुसार हेल्पिंग वर्ब लगती है तो असाथ यहां पर हैव नहीं होगा दोस्तों बताईए किसी कोई दिक्कत है जैसे राम आयज विल आयज राम आयज विल राम आयज विल आयज मुहन यहां पर तो दोनों एक ही हो जा रहा है राम आयज विल आयज चलिये चाहा स्याम इज आर इंटेलिजेंट राम की जितना जो है स्याम जो है बुद्धिमान है तो हमने कहा दोस्तों कि जब भी एज वेल आज या इससे सबसे जुड़ा रहेगा तो जो इस्टार्टिंग मेरेगा उसके अंसाल लगेगा रथा यहां पर आज नहों करके इज हो जाएगा बताईए कोई दिक्कत है दोस्तों कोई दिक्कत हो दोस्तों कमेंट करिए बताईए कहीं समस्या हो तो आईए हम लोग थोड़ा प्रैक्टिस कर लेते हैं आईए दोस्तों हम लोग कुछ प्रैक्टिस कर लेते हैं चार वर्ड देखते हैं आपकी स्क्रीन पर लगा है दोस् इसको बताना है दोसतों कि इसमें क्या एरर है बताइए दोस्तों हमने कहा दोस्तों कि अगर आप हमारे साथ बने रहेंगे तो निशीत है आपको सफलता मिले कमेंट करिए देख रहा हूँ अभी तक किसी ने कमेंट नहीं किया कमेंट करिए सब लोग ईसान नरेश शेखर नि रिच हमने कहा कि जब भी adjective के पहले दा लग जाए तो याद रखिएगा वह plural noun की तरह कारे करता है तो देखिए दोस्तों यहाँ पर लिखा लिख करके की ट्य टू बीट सी टू डी डो रीक बताई किस पार्ट में रहे दोश्तों वी हैं नेवर ऐन ग대 cancer विल नेवर काल हिम वी है विव डीवर आइंड विल नेवर काल हिम दोस्तों बताए क्या एर और हैouri दूसरे वालन दूस्तों बताए क्या ए सि देख रहा हूं दोस्तों अभी तक आप लोग हुने जवाब नहीं दिया दो दूसरे वाले में बताइए दोस्तो टो टो देखिये दोस्तो दूसरे वाले में क्या है ग्या है Form On Why and Will Enough का लिए तो देख रहे हैं दोस्तों विल्म के साथ तो पापतकर चाँव लगए है क्या कह Plato सुनिएगा है we'll never and will never call him तो दोस्तों हमने क्या कहा यहाँ पर देख रहे है किया है धोस्तों यहाँ पर भी लिखा है यहाँ पर काल है दोस्तों तिसकी helping work तो यहाँ पूरी है लेकिन इसकी helping work नहीं दिखी है अर्थाथ यहाँ पर हो जाएगा कार्ड दोस्तों तो व Are no case and will never call him हो जाएगा अर्थात यहां पर क्या हो जाएगा दोस्तों काल्ड हो जाएगा तो जो हमारा error है दोस्तों जो हमारा error है दोस्तों वो हमारे a part में error है जो हमारा error है दोस्तों वो a part में error है वहीं देखें दोस्तों तीसरा और चोथा लगा है आपकी स्क्रीन पर तीसरा और चोथा लगा है तीसरे में my brother and I are resembling माई brother and I are resembling me by the Reid Socialism है बताईए दोस्तों इसमें क्या होगा my brother and I are resembling our father आप लो钮ेंट करें और बताईगे क्या होगा तो यहां पर देखुरे हैं दोस्तों my brother and I लिखा है ठीक तो यहां पर दोस्तों आर जो लिखा है वही गलत होगा यहां पर हो जाएगा my brother and I am resembling our father चौथा दोस्तों लिखा है he is owning a luxury car तो हमने कहा दोस्तों owning मिल गया आर था owns होगा he owns a luxury car तो यह था दोस्तों यह था हम लोगों ने आज जो rule पढ़ा दोस्तों उस rule का हमने आज हम लोगों ने practice भी कर लिया चलिए दोस्तों आगे देखते हैं और आगे दोस्तों हम देखेंगे किस पर अगला जो type है अगला जो चीज है हम पढ़ते हैं दोस्तों अगली चीज हम पढ़ेंगे दोस्तों एंटोनिम अगली चीज हम पढ़ेंगे दोस्तों एंटोनिम और सेनोनिम पर आगे देखते हैं दोस्तों एंटोनिम और सेनोनिम पर आज की क्लास थोड़ी लंबी हो जाएगी परिशान मत होईगा हमने कहा कि आप हमारे साथ लगे रही यह दोस्तों चुकि देखिए सारी चीजे पते हैं हम लोग रूल भी पड़ते हैं एंटोनिम से नोनीम भी पड़ते हैं वन वर्ड भी पड़ते हैं तिसले लगी लंबी क्लास हो जाती है लेकिन परशान होने की जरू होता ही है कल हम लोगों ने पढ़ा था एबंडन अब ब परड़ की बात करें दोस्तों आज के तो टी आर आई यम पी यस दोस्तों ट्रिम्फ वेरी इंपॉर्टेंट है बेरी इंपॉर्टेंट है ट्रिम्फ का मतलब होता है दोस्तों बीजय ट्रिम्फ का मतलब होता है दोस्तों बीजय और इसके अगर सेनोनम की बात करें दोस्त तो विक्टोरी विक्टोरी का मतलब हो गया विजय विक्टोरी का मतलब हो गया विजय दोस्तों ग्लोरियस का मतलब हो गया विजय ग्लोरियस का मतलब हो गया विजय दोस्तों तो यह सब चीज है अगर वहीं हम और बात करें सक्सेस्फुल सक्सेस्फुल का मतलब भी होता है आहिए दोस्तों सफलता या वीजै समय की पूछे जाती है कभी कि पी z 2020 में दे दे देती है वह है अगर अपोजिट की बात करें दोस्तों तो बिजय का पूजिट क्या होता है दोतों हाarent जाना Defeat का मतलब हार जाना दोस्तों वहीए अगर हम और पर गर्ड की बात करें देखिए Mortified का मतलब हिहोते हार जाना या फिर Humiliated Gefliated का मतलब भी हार जाना Humiliated का मतलब भी हार जाना Demeatabeat का मतलब भी हार जाना दोस्तों तो Trim tulips मतलब norm tradeλο एचे है वहीं अगर हम अगले बात वर्ड की बात करें दोस्तों दूसरा वाड़ी बात करें तो ट्रस्ट मतलब होता है दोस्तों विश्वास करना जी हां दोस्तों ट्रस्ट मतलब होता है दोस्तों किसी पर विश्वास करना किसी का फेथ प्राप्त करना दोस्तों किसी का फेथ प्रा पर लिश्वार्ण लेलें दोस्तो तो आर याल आय अन-सी इए रिलायंस इसको बोलते हैं तो यह सल इंपॉर्टन वर्ड है दोस्तों जिसका मतलब होता है विष्वास करना वहीं अगर इसके आ पॉजित वर्ड की बात करें दोस्तों तो धोखा देना धोखा देना दोस्तों वहीं चीज़ डिफीट का मतलब धोखा देना तो ट्रस्ट मतलब विश्वास करना मिस्ट्रस्ट मिस्ट्रस्ट मतलब धोखा देना दोस्तों या फिर दोस्तों और वर्ड की बात करें डिफीट का मतलब भी होता है दोस्तों तो धोखा देना ठीक डिफीट का मतलब भी होता है धोखा देना तो ट्रस्ट मतलब विश्वास करना मिस्ट्रस्ट का मतलब धोखा देना डिफीट का मतलब धोखा देना डाउट का मतलब धोखा देना तो यह सारी चीज़ है वहीं अगले वड़ की दोस्तों तीसरे वड़ क का मतलब होता है दोस्तों इमानदार और इमानदार की अगर हम बात करें दोस्तों तो बताइए कुछ वर्ड बताइए दोस्तों आप लोग टूथ फुल दोस्तों सर्ति वोजो टूथ फुल truthful का मतलब भी होता है दोस्तों इमानदार वहीं अगर अगले वर्ड की बात करें दोस्तों तो Candid Candid का मतलब भी होता है दोस्तों इमानदार वहीं अगर हम अगले वर्ड की बात करें दोस्तों Frank Frank का मतलब भी होता दोस्तों इमानदार है है वहीं लेकिन अगर हम इसके आ पोजिट परड़ की बात कैने डूस्तों तो डिस्तोन मतलब बेईमान दोस्तों डिस ऑल से मतलब बेईमान या फिर दोस्तों को इन सिंसीयर है इन सिंसियर मतलब होता है दोस्तों बेइमान इन सिंसियर का मतलब भी होता है दोस्तों बेइमान चौथे बड़ की बात करें दोस्तों तो अगली बहुत अच्छा वर्ड है दोस्तों यूजी यल वाई अगली और अगली मतलब होता है दोस्तों बतसूरत अगली मतलब होता है दोस्तों बत्सूरत या फिर आप ब्लूमिस कह लीजिए दोस्तों ब्लूमिस कह लीजिए तो ब्लूमिस का मतलब भी होता है बत्सूरत या फिर दोस्तों हाइडियस कर लीजिए हाइडियस का मतलब बत्सूरत वहीं दोस्तों अनट्रेक्टिव कर लीजि तो खूप शूरत यह फिर दोस्तों ग्लोरियस ग्लोरियस का मतलब दोस्तों मतलब वो सुन्दर ग्लोरियस आकरसर आकरसर वाला तो यह सब है दोस्तों हमने कहा कि एंटोनीम सेनोनीम में कोई दिक्कत नहीं है आप दो तीन बार जब देखेंगे दोस्तों तो याद हो जाएगा रटने की जरूरत नहीं बढ़ेगी याद रखेगा आप उसको समझिए वर्ड को समझिए जब आप वर्ड को समझने लगेंगे तो अपनी आप याद होने लग वर्ड में हैं मैंने उसको कहा था आपको कल की सारी चीज मैं उसको करवा दिया हूँ और वो जो है आपको एकठा जो है मिल जाएगी एम्बी गुवस का मतलब होता है क्या दोस्तों एम्बी गुवस का मतलब होता है आइस पस्ट ठीक एम्बी गुवस का मतलब होता है दोस्तों आइस पस्ट अर्था जो चीज इस पस्ट ना हो या आइस पस्ट हो उसे कहते हैं दोस्तों एम्बी गुवस या फिर दोस्तों अन clear कमतलब I spust ho clear ना हो दोस्तों blur मतलब I spust हो दोस्तों indistrict हो तो वहीं अगर opposite की बात करें दोस्तों क्लियर मतलब मतलब इस पर्ष्ट हो दोस्तों और डिस्टिंक्ट डिस्टिंक्ट का मतलब भी होता है क्लियर और वहीं अगर डिस्टिंक्ट के पहले इन लगा दे दोस्तों तो इन डिस्टिंक्ट इंडिस्टिंक्ट का मतलब भी हो जाएगा क्या आइस पस्ट तो यह दोस्तों हम लोग आज पांच वर्ड देखें यह हमने पांच वर्ड देखा एंटोनिम और सेनोनिम का देखा दोस्तों हमने पांच वर्ड आज आगे देखते हैं हमने कहा दोस्तों बिल्कुल भी परेश होसलों को जीताये मनजें ने मत दीजिए दोस्तों याद रखिएगा तो है तब ही होगा दोस्तों जब आप धैर रखेंगे आप बने रहेंगे सुरू से आखरी तक देखते रहेंगे दोस्तों क्योंकि अगर भैर है आपके अंदर तो आप निश्ची थी सफन होंगे दोस्तों आप निश्ची थी सफन होंगे डेली क्लास देखिए नियमित देखिए दोस्तों आपको सफलता जरूर मिलेगी तो आए कुछ वर्ड पर देखते हैं दोस्तों, आइए कुछ word पर चर्टा करते हैं, जैसे कल हमने बताया था दोस्तों कल हमने बताया था कल आपको एक हमने दिया था side word कि अगर अंत में side मिल जाए तो उसका मतलब क्या होता है, उसी तरह दोस्तों आज हम एक word और देते हैं, अगर आपको अंत में लाजी मिल जाया दोस्तों तो लाजी का मतलब होता है अध्यान दोस्तों लाजी अगर मिल जाया दोस्तों तो उसका मतलब होता है अध्यान अर्थात आप्सन में केवल आपको एक चीज़ देखना है इस्टडी आप्सन में केवल आप एक चीज़ ऐस सुद्दी जैसे दोस्तों और किऊ लयजी और किऊ लाजी और किऊ लाजी देखिए आपकी मतलब होथा है पूरा अटुर जी हां झाल है यहां सिми अंब का अध्यान पुरात तो विज्ञान का अध्यान अर्थात पुरानी सभिताओं का जो अध्यान होता है दोस्तों उसे आर्कियोलोजी कहते हैं या फिर दोस्तों सिविलाइजेशन आपको मिल जाए सिविलाइजेशन का मतलब होता है पुरानी सभिताओं का जो अध्यान किया जाता है दोस्तों उसे कहते हैं क्या उसे कहते हैं दोस्तों आर्कियो लॉजी वही अगर हम बात करें दोस्तों एंथ्रोपो लॉजी एंथ्रोपोलाजी एंथ्रोपोलाजी का मतलब होता है दोस्तों इस्टडी आफ हुमायन मानो का अध्यान दोस्तों मानो का अध्यान एंथ्रोप का मतलब होता है दोस्तों मानो और लॉजी का मतलब होता है दोस्तों अध्यान इस्टडी आफ हुमायन बिंग्स मतलब मानो का लौई कि बात क्वे खर्यक्रण और तो पॉक्ष्य ऑघ्ञें यह सबक अगली वोड की बात करूतों आगले वड की बात क्रें तो पैथोलोजी है दोस्तों नियूरोलाजी नियूरोलाजी लाजी का मतलब दोस्तों अध्यान नियूरों मतलब नियूरांस अर्था दोस्तों तंत्रिका तंत्र का अध्यान तंत्रिका तंत्र का जो अध्यन होता है उसे कहते हैं दोस्तों नियूरोलाजी तो यह हमने दोस्तों कुछ वर्ड देखा जो कि लाजी पर अंत्र होता है लाजी पर खत्म होता है आर्कियोलाजी पूरा तत्व विज्ञान एंथ्रोपोलाजी मानो विज्ञान पैथोलाजी दवा विज्ञान एंथ्रोपोलोजी एंथ्रोपोलोजी का मतलब क्या हो गया दोस्तों एंथ्रोपोलोजी मतलब हो गया क्या नहीं नियूरोगी है दोस्तों एंठ्रोपोलोजी तो मानो भी ज्यान नियूरो लजी तंत्री का तंत्र भी तो यह था दोस्तू आज का हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरोर कीजेगाक कमेट प्रण कीजिएगा आफ लाइन कमेंट करिए दोस्तों जब खताम हो जाया तो इसके बाद कमेंट करीए गाम देखता हूं कि कौन-कौन से बच्चे हैं जो क्लास पूरी देखें दोस्तों तो चलिए दोस्तों मिलेंगे अगले वीडियो में साम को साथ बजए नमस्कार करेंगे